नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको प्रधानमंत्री Awas Yojana में लाभ क्यों नहीं मिल पा रहा या उसमें देरी क्यों हो रही है, इसके बारे में थोड़ी बात करेंगे। दोस्तों, हम कोशिश करेंगे कि आपके जो सवाल हैं, जो परेशानी है, इस वीडियो में हम उन्हें थोड़ा कम करने की कोशिश करें या आपके सवालों को सुलझाने का प्रयास करें। दोस्तों, आप लोगों ने इस योजना के लिए Apply किया होगा, आप सभी इस योजना को जानते हैं। तो आपकी जो भी परेशानी है इस वीडियो में हम उन्हीं का निवारण करने की कोशिश करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए ताकि आप इसमें होने वाली देरी या आपको इसमें लाभ क्यों नहीं मिल रहा ये आप अच्छी तरह से समझ सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Pradhan Mantri Awas Yojana एक ऐसी योजना है जिसके बारे में सभी लोग जानना चाहते हैं या सभी लोग चाहते हैं कि उन्हें घर मिल जाए इस योजना के अंदर, और बहुत से लोग उतावले भी रहते हैं इस बारे में और सभी तरह की वो जानकारी चाहते हैं। तो दोस्तों, हमने अपने चैनल के ऊपर बहुत सारी तरह तरह की वीडियो बनाई है, आपकी हर तरह से मदद करने की हमने कोशिश करी है। आप लोगों के क्वेश्चन बहुत सारे आते भी रहते हैं और सभी लोग यही परेशान रहते हैं कि हमारा सर्वे हो गया है या हमें नहीं मिल रहा, हमारा बैंक लोन हमें नहीं दे रहा, या क्या क्या करना पड़ेगा, क्यों देरी हो रही है। तो बस इसीलिए मैंने ये वीडियो आपको बनाई कि ताकि आपके जो भी सवाल या परेशानी है उसे मैं थोड़ी आपकी दूर कर दूँ। दोस्तों देखिए, Pradhan Mantri Awas Yojana जैसे कि दो तरह की योजना है, एक ग्रामीण और एक शहरी, ठीक है, ये तो आप जानते ही हैं। तो शहरी योजना में आपको जो मतलब लोन मिलेगा या किस तरह से आपको सब्सिडी मिलेगी, इसके लिए आपके मन में बहुत सारे कन्फ्यूज़न है। और जो ग्रामीण योजना है, ग्रामीण योजना में क्या होता है, उसके अंदर आपका सर्वे किया जाता है और सरकार खुद ही पैसा देती है आपके अकाउंट में। तो चलिए हम इन्हें पूरी वीडियो में समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि ग्रामीण योजना की बात करते हैं पहले हम। ग्रामीण योजना में आपका नाम जनगणना List में होना बहुत ज़रूरी है। अब आप में से बहुत लोग सोचते हैं कि हमारा नाम भी जनगणना List में है तो हमें लाभ क्यों नहीं मिल रहा। तो दोस्तों देखिए, लाभ सिर्फ देखिए उन्हीं लोगों को मिलेगा जो जनगणना List में जिनका नाम है, ये तो एक होना ही चाहिए। उसके साथ साथ उन लोगों की एक List बनाई जाती है। जो सर्वे होता है ना आपका, आपको लगता है कि आपका सर्वे हो गया तो आपको इसका लाभ मिल जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं है। जब आपका सर्वे होता है तो सर्वे हर जगह पर होता है, हर लोगों का होता है, सारे लोगों का डाटा इकट्ठा किया जाता है और उस डाटे में फिर एक List बनाई जाती है, शॉर्ट List किया जाता है। मतलब जो उम्मीदवार होते हैं, यानी कि जिन्होंने Apply किया होता है या जिनको लाभ मिलना दिया जाना है, उनका चुनाव किया जाता है कि कौन उसमें सबसे ज़्यादा गरीब या किसको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। तो इस तरह से सर्वे जो किया जाता है, सर्वे का मतलब ये नहीं है कि आपको लाभ मिल ही जाएगा। सर्वे एक सिर्फ एक छोटी सी सीढ़ी है। सर्वे के बाद एक और List बनाई जाती है, उसके बाद कैंडिडेट को जो होते हैं शॉर्ट List किया जाता है, उसके बाद उस List में देखा जाता है कि किसको ज़्यादा ज़रूरत है और तभी उन लोगों को वो लाभ दिया जाता है। तो ग्रामीण योजना में सिंपल सा एक फंडा है, इसके ज़्यादा इसके अंदर कुछ भी नहीं है और डायरेक्ट बैंक में अकाउंट में आपके पैसे सरकार भेज देती है, आपको किसी भी तरह का लोन इसके अंदर नहीं लेना।
अब बात करते हैं जो शहरी योजना है। शहरी योजना के लिए सबसे ज़्यादा लोगों में कन्फ्यूजन है और बहुत परेशान है लोग। सभी लोगों ने इसके अंदर Apply किया हुआ है। Apply करने के बाद उनका नाम भी List के अंदर आ जाता है, नाम List में आ जाता है, सर्वे भी हो जाता है। सर्वे हो जाता है तो उनको अब आगे क्या करना है, या बैंक से उन्हें लोन नहीं मिल रहा, लोन में किस तरह से सब्सिडी मिलेगी, किस तरह से छूट मिलेगी, ये सारे सवाल तकरीबन सभी लोगों के होते हैं जिनको लाभ नहीं मिल पा रहा। तो इसमें क्या देखिए, इसमें सबसे पहले आपने Apply कर दिया, ठीक है। Apply करने के बाद अब आपको वेट करना होता है किस चीज़ का, List में नाम आने का। List में नाम आ गया तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको मकान सरकार की तरफ से दिया जाएगा। यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि इस योजना के अंदर लाभ का क्या मतलब है, शहरी योजना में लाभ मतलब क्या। तो लाभ इसके अंदर ये है कि जब आपका नाम मान लीजिए List में आ गया तो आपको पैसों का जुगाड़ तो अपने आप ही करना पड़ेगा। मान लीजिए आपको बैंक से ही लोन लेना पड़ेगा, ठीक है, और बैंक अपनी ही शर्तों पे, अपने ही नियम कानूनों पर वो आपको लोन देगा। उसकी सरकार के साथ ऐसी कोई साठगांठ नहीं है कि वो सरकार उसको बोलेगी लोन देने के लिए, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपकी इनकम, जैसे कि हमने आपको पहले वीडियो में बताया हुआ है, अगर आपकी इनकम अच्छी है, अगर आपका लोन पास हो जाता है और आपका इस योजना के अंदर अगर आपने Apply किया है और आपका नाम List में है, तो आपको बैंक में जो लोन वापस करना पड़ेगा उस पर सरकार छूट देती है, सब्सिडी देती है। बस यही एक लाभ है इस योजना का, जो लोगों में कन्फ्यूजन है। अब आप कहते हैं कि हमारा नाम List में है, बैंक हमें लोन नहीं दे रहा, तो उससे बैंक का और इस List का या सरकार की इस योजना का कुछ ऐसा खास लेना देना नहीं है। बैंक आपको अपने नियम पे लोन देगा, वो देखेगा कि आपकी इनकम कितनी है, आप उस लोन को चुका पाएंगे या नहीं चुका पाएंगे। अगर नहीं चुका पाएंगे, ऐसी आपकी इनकम उनको लगता है कि आप नहीं दे पाएंगे लोन वापस, तो वो आपको लोन नहीं देगी। बैंक जब तक लोन आपको नहीं देगी तो उसमें सरकार का रोल नहीं आएगा। अगर बैंक आपको लोन दे देती है, मान लीजिए आपकी इनकम अच्छी है, आपका नाम इस List में आ गया है, आपने Apply किया है तो, तो बैंक आपको लोन दे रही है, उसके बाद सरकार का रोल यहाँ पर आता है। सरकार उस लोन पर आपको सब्सिडी देगी, जैसा कि मैंने आपको अपनी दूसरी वीडियो में बताया है डिटेल में, आप उसको देख सकते हैं। तो अभी तो हम आपको यहाँ पर आपके जो डाउट है वो मैं क्लियर करने की यहाँ पर आपको कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। अब लोग बोलते हैं कि हमने तब Apply किया था या हमारा सर्वे हो गया है, इतना वेटिंग पीरियड आ रहा है, इतना टाइम लग रहा है सर्वे होने के बाद। तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, सर्वे का मतलब ये नहीं है कि आपका काम हो गया, सर्वे हो गया। सर्वे के बाद वो एक, एक List बनाई जाती है, जैसे कि Gramin योजना में बनाई जाती है, यहाँ पर भी शहरी में List बनाई जाती है। अब वो डाटा जो है वो गवर्नमेंट के पास पहुँच गया। अब मान लीजिए आप लोन ले रहे हैं, ठीक है, आपको लोन अप्रूव हो गया है, तो आधार कार्ड आपका हर जगह लिंक है। इस ऐप, इस योजना में जब आप Apply कर रहे हैं तो यहाँ पर भी आधार कार्ड आपने दिया है, अपना नंबर दिया है, तो सारा डाटा गवर्नमेंट के पास पहुँच जाता है, तो वो ऑटोमेटिक आपको सब्सिडी मिल जाती है। अगर बैंक आपको लोन दे ही नहीं रही तो इसमें सरकार का कहीं भी रोल नहीं है या सरकार इसमें आपकी कोई मदद नहीं कर पाएगी, ठीक है। तो आप इस डाउट में मत रहिए कि आपका नाम List में आ रहा है और आपको नहीं मिल पा रहा इसका लाभ। क्यों नहीं मिल पा रहा? क्योंकि बैंक और सरकार इसका इसमें बीच में कुछ लेना देना ऐसा नहीं है। सिर्फ इन दोनों का क्या आपस में जुगलबंद है वो ये कि जब आपका लोन फाइनल हो जाएगा, यानी कि जब आप मकान लेने के लिए लोन ले रहे हैं, अगर आपको लोन मिल रहा है, आपके योग्यता के अनुसार, तब उस लोन पर आपको सरकार सब्सिडी देगी, ठीक है। और इसमें भी लोगों की ज़रूरत देखी जा रही है कि किस लोगों को कितना ज़रूरी है। ये नहीं कि सभी लोगों को, ऐसा नहीं है कि सभी लोगों को सरकार बांट देगी, ऐसा नहीं। सबको देखा जा रहा है कि इसकी ज़रूरत क्या है, उसकी ज़रूरत क्या है। शॉर्ट List किया जा रहा है, जैसे कि मैंने आपको बताया, एक List बनाई जाती है सर्वे करने के बाद, उस List में देखा जाता है कि किसको ज़्यादा ज़रूरत है, कौन गरीब है, कि, किस किस, जो हमने तीन चार आपको कैटेगरी बताई थी, ई डब्ल्यू एस और एम डब्ल्यू एस, ऐसी जो दो तीन कैटेगरी बताई थी, उन कैटेगरी में भी शॉर्ट List किया जाता है कि किनको उसमें साथ ज़्यादा ज़रूरी है और किनको लाभ पहले देना चाहिए। उस आधार पर लोगों को लाभ यहाँ पर दिया जाता है। इसलिए इसमें बहुत टाइम भी लग जाता है और काफ़ी टाइम लग भी सकता है, ठीक है, क्योंकि सरकारी योजना इसमें टाइम लगता ही है। तो ये कुछ कारण थे जिसकी वजह से आपको इस योजना का लाभ मिलने में देरी हो रही है या फिर आपको लाभ नहीं मिल पा रहा। तो आशा करता हूँ कि आपको ये काफ़ी हद तक समझ में आया होगा। तो दोस्तों, अगर आपके कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ भी इसे शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए, क्योंकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा भी उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।